हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक नए फ्रेश वीडियो के अंदर है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं आपका Mathematics, जिसके अंदर हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है वो रहेगा Simple Interest, मीन्स साधारण ब्याज है। तो फ्रेंड्स, आपका एग्जाम चाहे कोई सा भी हो, क्योंकि आपकी जो एग्जाम्स हैं उनके अंदर आपका Simple Interest हो या फिर आपका compound interest हो, यहाँ से आपके लगभग दो से तीन क्वेश्चन तो अक्सर पूछे ही जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे में आप साधारण ब्याज और जो आपका compound interest है, यहाँ से आप पूरे में से पूरे नंबर ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं आपका Simple Interest With trick के साथ है। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक कीजिए, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। अगर चैनल पर फर्स्ट बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको ऐसी ट्रिक हर रोज़ लेटेस्ट मिलते रहेंगे, अप टू डेट है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम गंवाए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सब्जेक्ट का नाम है Mathematics, जिसके अंदर पहला टॉपिक आपका साधारण ब्याज है, Simple Interest है। तो फ्रेंड्स, आप सभी जानते हैं कि इसका जो सिंपल फॉर्मूला है एस आई का, Simple Interest, इसको हम लोग शॉर्टकट में लिखेंगे एस आई। तो इसका फॉर्मूला हुआ मूलधन इंटू समय इंटू दर अपॉन वन हंड्रेड। अगर इसको शॉर्टकट में लिखा जाए तो S I equal to P into T into R upon one hundred. P यहाँ पे प्रिंसिपल है, टी यहाँ पे टाइम है और आर यहाँ पे आपका रेट मीन्स दर है। तो फ्रेंड्स, इसका यहाँ पे कोई भी शॉर्टकट नहीं होता है Mathematics के अंदर। जितना आप लोग इसका प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप लोगों को ये इजी लगता जाएगा। तो फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पे कुछ क्वेश्चन के माध्यम से इसे समझने की कोशिश करेंगे आपका Simple Interest को। तो फ्रेंड्स, अक्सर आपके इस प्रकार के जो क्वेश्चन है वो एग्जाम के अंदर आते हैं और बहुत सारे भाई बंधु वो यहीं पर भ्रमित हो जाते हैं कि इसे किस प्रकार से सोल्व करना है। तो फ्रेंड्स, आपको ट्रिक के साथ बताया जाएगा कि इस प्रकार के जो क्वेश्चन है आपको कुछ ही सेकंड में आप इसे हल कर सकते हैं। तो क्वेश्चन आपके सामने, किसी राशि का पंद्रह परसेंट साधारण ब्याज की दर से आठ महीने या फिर आठ मास का जो साधारण ब्याज है, Simple Interest है, वो चौवन रुपये हो, हो जाएगा। मीन्स यहाँ पे आपका प्रिंसिपल पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले हम लोग लिखते हैं आपको जो दिया गया है, रेट अपन को दिया गया पंद्रह परसेंट और साधारण ब्याज दिया गया है चौवन रुपये और टाइम दिया गया आठ महीने का। तो जो आठ महीने इनको सबसे पहले हम लोग कन्वर्ट करते हैं एक साल के अंदर। तो आप सभी जानते हैं कि एक साल के अंदर कुल मिलाकर के बारह महीने होते हैं। तो आपको टाइमिंग दिया गया है आठ महीने का।
तो आठ को डिवाइड करेंगे बारह से, इक्वल टू आपका यहाँ हो गया दो बटा तीन वर्ष में ये कन्वर्ट हो चुका है। प्रिंसिपल आपको पूछा गया है, तो आप सभी जानते हैं P equal to S I into सौ upon T into R. Means formula आपके सामने Simple Interest का हमें P क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है, तो इसको हम लोग डिवाइड करेंगे और इसको अपॉन के अंदर लिख देंगे। जस्ट सिंपल आपके सामने है। ऐसा ही दिया गया है fifty four into one hundred upon time दिया गया है दो दो बटे तीन वर्ष, और आपका जो रेट है दर है वो आपका है पंद्रह परसेंट। तो इस प्रकार से आपको सोल्व करने पर पाँच सौ चालीस रुपये प्राप्त होंगे। तो यह आपका आ चुका है प्रिंसिपल यानी मूलधन है। तो यह तो आपका बेसिक क्वेश्चन है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, जो कि आपका इसको हम लोग ट्रिक के साथ समझने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रकार के क्वेश्चन है आप इनको मात्र और मात्र पाँच सेकंड में सोल्व कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं किस प्रकार से हमें इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं तो हम लोग इन्हें किस प्रकार से सोल्व कर सकते हैं। तो क्वेश्चन आपके सामने, कोई राशि टेन परसेंट की दर से कितने समय में तीन गुनी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है, आपको कुछ कुछ इसके अंदर आपको रटना बिल्कुल भी नहीं है। T equal to N minus का वन इंटू सौ अपॉन आर मीन्स रेट है। एन यहाँ पे आपको दिया गया है एन गुना, मतलब कितनी गुना राशि हो जाएगी। तो एन आपको दिया गया है तीन, रेट दिया गया टेन परसेंट है, ये आपका टेन परसेंट रेट हो गया। और कितने समय में तीन गुना हो जाएगी, मीन्स एन की वैल्यू आपको दी गई है तीन, एन इक्वल टू थ्री। आपको ये वैल्यू इस फॉर्मूले के अंदर पुट करना है, T equal to three minus का one into one hundred upon ten है। तो कुल मिलाकर के आपका टाइम आ चुका है ट्वेंटी वर्ष, यानी बीस वर्ष के अंदर आपका कोई राशि है वो दस परसेंट की दर से तीन गुनी हो जाएगी। ये तो आपका ट्रिक के साथ है। अगर हम बात करें वैसे नॉन ट्रिक के साथ, तो सबसे पहले आपको सपोज करना है आपको राशि कि माना आपकी जो राशि है मूलधन है वो अक्स है। ब्याज क्या होता है, ब्याज इक्वल टू आपका जो भी मिश्र धन है उसके अंदर से हम लोग जो हमें ब्याज दिया गया है उसको घटाने पर आपको मूलधन प्राप्त हो जाएगा। तो आपकी राशि कुल मिलाकर के तीन गुना हो जाएगी, तो थ्री एक्स माइनस का x equal to two means आपका यहाँ पे Simple Interest आ चुका है। तो टी इक्वल टू क्या होता है, एस आई इंटू सौ अपॉन पी इंटू आर. अब आप कहोगे सर ये फॉर्मूला कहाँ से आएगा, ये फॉर्मूला आपका वही है आपके सामने। एस आई का जो सिंपल फॉर्मूला हुआ है P into T into R upon सौ है। मान लीजिए अगर आपको मूलधन पूछा जाए तो आपको एस आई इंटू इसे मल्टीप्लाई करना है और अपॉन में टी इंटू आर है। अगर आपको आर की वैल्यू पूछा जाए मीन्स रेट, तो rate equal to S I into सौ अपॉन में पी इंटू टी। तो इस प्रकार से आपके यहाँ से तीन चार फॉर्मूले बनते हैं इस एक ही फॉर्मूले से।
तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं, अगर आप इस प्रकार से सोल्व करते हैं तो आपको यहाँ पे टाइमिंग ज़्यादा लगता है। और आप सभी जानते हैं कि कंपटीशन एग्जाम के अंदर आपका टाइम का वैल्यू वो अति महत्वपूर्ण है, तो आपको कम समय के अंदर अधिक से अधिक क्वेश्चन है वो सोल्व करने पड़ते हैं। तो इस प्रकार से आप इस फॉर्मूले, इस ट्रिक के द्वारा आप कम समय के अंदर इस प्रकार का जो क्वेश्चन है वो इन्हें सोल्व कर सकते हैं। ट्रिक आपके सामने T equal to N minus का one into one hundred divide by R. अगर मान लीजिए आपको यहाँ पे यहाँ पे आपको समय पूछा गया है, अगर समय की बजाय मान लीजिए आपको रेट पूछा जाए कि कितने, कि इस समय के अंदर आपकी जो रेट है वो कितनी गुना हो जाएगी, तो यहाँ पे टी की जगह आप आर रख दीजिए और आर की जगह आप टी रख सकते हैं। इस प्रकार से आप आर की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। आर स्टैंड फॉर रेट और टी स्टैंड फॉर टाइम। तीसरा क्वेश्चन आपके सामने है, कोई राशि पाँच वर्ष में दो गुनी हो जाती है तो बताओ वह कितने वर्ष में पाँच गुनी हो जाएगी। मीन्स पहले वाले क्वेश्चन में एन की वैल्यू सिर्फ एक दी गई थी तीन गुना, और इस क्वेश्चन में आपको दो वैल्यू दी गई है, पहली है दो गुनी और तीसरी है पाँच गुनी। तो इसका भी एक सिंपल ट्रिक का फॉर्मूला वो आपके सामने है, एन टू माइनस का one upon N one minus का one upon T one equal to N two minus का वन अपॉन टी टू। तो यहाँ पे एन वन की वैल्यू क्या है, पाँच वर्ष में दो गुनी, मीन्स ये आपका एन वन और ये आपका टी वन। सेकेंड आपका ये पाँच गुनी मीन्स एन टू और टी टू आपको पूछा गया है। ये आपके सामने वैल्यूज है, ये आपके सामने जो वैल्यू है इनको पुट करना है इस फॉर्मूले में डायरेक्ट। मीन्स टू माइनस का one upon five equal to five minus का वन अपॉन टी टू, इसकी वैल्यू हमें याद करनी है। तो जैसे हम लोग इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इसको घटाएंगे तो आपको इस प्रकार से ये वैल्यू प्राप्त होगी, T two equal to four into five means T two equal to twenty वर्ष है। तो ये आपका हो चुका है टाइम। मीन्स इस प्रकार के क्वेश्चन भी हम आप लोगों मात्र पाँच सेकंड के अंदर सोल्व कर सकते हैं। बस आपको इसका प्रैक्टिस करना, जितना आप लोग प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपका ये क्वेश्चन है वो ईजी होता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स अक्सर इस प्रकार के जो क्वेश्चन है वो आपको एग्जाम के अंदर पूछे ही जाते हैं। चलिए लेते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। कोई राशि समान दर व समान समय, ध्यान दीजिए यहाँ पे कि कोई राशि यानी मूलधन है वो समान दर और समान समय पर उधार दी जाती है। यदि साधारण ब्याज मूलधन का चार बटा नौ हो जाता है तो साधारण ब्याज की दर याद करो। जैसे ये क्वेश्चन आपके सामने आता है तो बहुत सारे भाई बंधु तो क्वेश्चन को सोल्व करना ही छोड़ देते हैं, क्योंकि क्वेश्चन समझ में ही नहीं आता कि आखिर इसको किस प्रकार से सोल्व किया जाए। तो जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन मिले तो डायरेक्ट आपको एक फॉर्मूला पुट करना है, वो आपके सामने, जब आपके सामने समान दर और समान समय दिया गया हो, अगर आपको रेट पूछा जाए तो रेट यानी दर इक्वल टू अंडर रूट ब्याज इंटू सौ, मीन्स इंटरेस्ट को मल्टीप्लाई करेंगे वन हंड्रेड से।
तो ब्याज का अंतर कितना है, साधारण ब्याज मूलधन का चार बटा नौ हो जाता है, मीन्स चार बटे नौ into one hundred, four hundred by nine, जिसे आप इसका रूट निकालेंगे तो आपके सामने twenty upon three means six two by three percent आपके आ गई है रेट। तो इस प्रकार क्वेश्चन भी आप लोग इजी से सोल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट फाइव, किसी राशि का छः परसेंट वार्षिक दर से तीन वर्षों और चार वर्षों में जो प्राप्त साधारण ब्याज या Simple Interest है उनके अंदर जो अंतर डिफरेंस है वो डेढ़ सौ रुपये हो तो वह राशि क्या होगी। तो फ्रेंड्स इस प्रकार का जो क्वेश्चन है वो भी आपके एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। तो चलिए जानते हैं इसका ट्रिक के साथ सॉल्यूशन। ट्रिक आपके सामने मूलधन यानी प्रिंसिपल इक्वल टू ब्याज का दर आपको जो दिया गया है इंटरेस्ट का डिफरेंस, इसको मल्टीप्लाई करना सौ से अपॉन इसको यानी डिवाइड करना है समय का अंतर इंटू रेट यानी दर है। तो छः परसेंट वार्षिक दर से तीन वर्षों और चार वर्षों में प्राप्त साधारण ब्याजों का अंतर कितना है, डेढ़ सौ। तो यहाँ पे आपको डेढ़ सौ इंटू मल्टीप्लाई करना है सौ से अपॉन समय का अंतर तीन वर्ष और चार वर्ष, इनमें डिफरेंस कितना हुआ अंतर एक वर्ष का, तो वन को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स यानी आपका रेट है छः परसेंट आपको दिया गया है। तो इस प्रकार से आपका मूलधन हो गया पच्चीस सौ रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, पंद्रह वर्षों में कोई राशि अगर चौगुनी हो जाती है तो साधारण ब्याज के दर याद कीजिए। तो हम लोगों ने क्वेश्चन किया था इससे पहले आपके सामने स्क्रीन के ऊपर, यहाँ पे आपको टाइम पूछा गया था और इस क्वेश्चन में आपको रेट पूछा गया है। तो आपको जस्ट करना कुछ नहीं है, रेट की जगह आर और आर की जगह आपको टी रख देना है। टी इक्वल टू फिफ्टीन वर्ष, फिफ्टीन ईयर, एन की वैल्यू अपन को दी गई है फोर और आर अपन को निकालना है। तो ट्रिक क्या है, R equal to N minus का वन मल्टीप्लाई बाई वन हंड्रेड और उसको डिवाइड करेंगे टाइम से। तो R equal to four minus का one upon fifteen multiply by one hundred. Rate आपके पास आ चुकी है ट्वेंटी परसेंट। तो देखिए एक ही फॉर्मूले से आप लोग दो क्वेश्चन को इजीली सोल्व कर सकते हैं। आज का लास्ट और फाइनल जो क्वेश्चन वो आपके सामने है, कोई धन किसी साधारण ब्याज की दर से पाँच वर्षों में अपने से पाँच बटा तीन गुना हो जाता है। मीन्स आपको यहाँ पे रेट पूछा गया है। तो जस्ट हम लोगों ने क्वेश्चन सोल्व किया है, सेम टू सेम ही आपका क्वेश्चन है इस प्रकार का।
T equal to five years, N के वैल्यू आपको दी गई है फाइव बटे थ्री, आपको इसमें माइनस वन करना है two by three. R equal to आपका ये फॉर्मूला आप जानते हैं ऑलरेडी, हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। आर इक्वल टू यहाँ पे आपको वैल्यू पुट करनी है, जस्ट आपको सोल्व करना है। आर इक्वल टू आपके पास या आपकी वैल्यू आ चुकी है इंटरेस्ट रेट की। तो इस प्रकार से आप जो Simple Interest है इनके क्वेश्चन है वो आसानी से सोल्व कर सकते हैं और आप इनके अंदर पूरे में से पूरे नंबर ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे और अधिक अमेजिंग वीडियो पाने के लिए अगर आपने अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक कीजिए। अगर चैनल पर फर्स्ट बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you for watching.